अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज हम बनाएंगे सुपर डुपर हेल्दी और टेस्टी गंदम का आटा और Kacche Aalu से dosa, जिसे हम बग़ैर दही, बग़ैर सोडा और इनो के बनाएंगे और इसमें दालें पीसने का भी झंझट नहीं। आप इसे नाश्ते में, डिनर में या लंच में झटपट आसानी से बना सकते हैं और ये ज़बरदस्त क्रिस्पी भी बनेगा। तो इसके लिए रेसिपी को बगैर स्किप किए एंड तक देखें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक भी कर दें। तो चलें रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक दरमियाने साइज़ का कच्चा आलू लिया है, इसे छील कर ग्रेट कर लेंगे। आपने इसे बारीक जाली से ग्रेट करना है। अगर आप मोटे लच्छे बनाएंगे ना तो dosa क्रिस्पी नहीं बनेगा। इस तरह से बारीक कद्दूकश हम इसे कर लेंगे। अब इसमें एक कप के बराबर गंदम का आटा यानी गेहूं का आटा लेंगे, जिससे हम रेगुलर रोटी बनाते हैं ना, उससे वो वाला आटा हमने गंदम का आटा लेना है। और इसी कप से मेजरमेंट करके आधा कप हमने सूजी ली है। सूजी अगर मोटी है तो इसे मिक्सी में डालकर हल्का सा आपने ग्राइंड कर लेना है। सूजी से dosa जो है ना वो बड़ा क्रिस्पी बनेगा। अब इसका batter बनाने के लिए जिस कप या कटोरी से आपने सूजी और आटा लिया है ना, उसी कप से मेजरमेंट करके एक कप पानी डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें ना गुठलियाँ ना बने। अब उसी कप से एक कप पानी और डालेंगे और मिक्स करेंगे। तो जितनी देर में मैं इसे मिक्स कर रही हूँ तो मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दें। अब इसी तरह तीसरा कप पानी डालेंगे, यानी हमने टोटल तीन कप पानी डाला है। एक कप आटा और आधा कप सूजी यानी डेढ़ कप के लिए तीन कप पानी डाला है। अब इसमें कुछ इंग्रेडिएंट डालेंगे, जिसमें मैंने बारीक चॉप कटा हुआ प्याज लिया है, दो टेबलस्पून के बराबर शामिल करेंगे। और बारीक कटी हुई हरी मिर्चों मिर्चें मिर्चें हैं, वो भी दो टेबलस्पून के बराबर इसमें शामिल करेंगे। और फ्रेश कटा हुआ धनिया लिया है, वो भी तीन टेबलस्पून के बराबर शामिल कर दिया है। और एक टेबलस्पून मैंने इसमें सफ़ेद तिल डाले हैं, इससे ना dosa क्रंची बनेगा। अब इसमें कुछ ड्राई इंग्रेडिएंट डालेंगे, जिसमें मैंने नमक लिया है एक टीस्पून के बराबर। और डोसे को चटखारा बनाने के लिए इसमें चाट मसाला एक टीस्पून के बराबर शामिल किया है। एक टीस्पून मैंने चिली फ्लेक्स डाली है। आप चाहें तो पिसी हुई मिर्च भी एक एक टीस्पून डाल सकते हैं और मसाले जो है ना वो कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के मुताबिक कर सकते हैं। लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, बारीक पेस्ट बना हुआ, वो भी मैंने एक टीस्पून के बराबर डाला है। ज़ीरा लिया है, वो भी एक टीस्पून के बराबर शामिल किया है। अगर आपको लहसुन अदरक का पेस्ट पसंद नहीं है ना तो आप अदरक भी बारीक कटी हुई डाल सकते हैं। अब इसमें एक चम्मच के बराबर नींबू का रस डालेंगे, क्योंकि हमने इसमें दही या बेकिंग सोडा <clears throat> नहीं डाला है, इसलिए ना नींबू से ज़बरदस्त टेस्ट आएगा। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। <clears throat> तो देखा हमारा instant dosa batter रेडी हो चुका है। अब इसे पंद्रह मिनट के लिए कवर करके रखेंगे ताकि ना सूजी अच्छी तरह से फूल जाए। और पंद्रह मिनट बाद चलें तवे को ना चूल्हे पर मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लेंगे और फिर पानी का छींटा देकर ना तवे का टेम्परेचर ठंडा कर लेंगे। अब तवे को थोड़ा सा ऑयल या मक्खन से ग्रीस कर लेंगे।
इस टाइम बैटर को डालने से पहले ना अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि बैटर में ना पानी ऊपर आ जाता है और बैटर नीचे बैठ जाता है। अब इसे मिक्स करके dosa बनाने के लिए ना चम्मच से, चमचे से थोड़ा थोड़ा बैटर करके डालेंगे, क्योंकि हमने पतला बैटर dosa बनाना है ना, तो हमने बैटर थोड़ा डालना है। और इस तरह से तवे को घुमा लेंगे ताकि जो सारा बैटर है ना वो फैल जाए। जैसे ही बैटर सारा फैल जाएगा तो फ्लेम को हमने मीडियम रखकर डेढ़ मिनट तक डोसे को अच्छी तरह से सेक लेना है। और पैन को इस तरह से हिलाते रहेंगे क्योंकि पैन बड़ा है तो ताकि हर जगह से ना प्रॉपर हीट लग सके और dosa कहीं से कच्चा ना रहे। जैसे ही डोसे को सेक लग जाएगा तो हल्का सा ऑयल लेकर किनारों को ग्रीस कर लेंगे और डोसे के ऊपर भी ना हम ऑयल लगा लेंगे ताकि हमारा dosa ऊपर से ड्राई ना रहे। तो अब हमने डेढ़ मिनट तक फ्लेम को लो रख कर ना डोसे को हर जगह से सेक लेना है। टोटल तीन मिनट तक डोसे को पकाएंगे। आखिर में आपने लो फ्लेम लाजमी रखना है डेढ़ मिनट तक ताकि हमारा dosa जो है वो क्रिस्पी बन सके। तो जैसे ही हमारा ऊपर से dosa हल्का ब्राउन होने लगेगा ना, तो अब हम इसे निकाल लेंगे। देखें हमारा कितना डोसे का ज़बरदस्त कलर आया है। अब चलते हैं एक और dosa बना लेते हैं। तो पैन को, पैन जो हमारा बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है, इसी तरह हमने पहले जिस तरह किया ना, टेम्परेचर को नॉर्मल करने के लिए पानी का छींटा देंगे और उसे साफ़ कर लेंगे और फिर दोबारा से बैटर लेंगे और इसे डाल देंगे और हल्का सा ऑयल से ग्रीस करके ना सेक लेंगे। और जैसे ही ब्राउन हो जाएगा ऊपर से तो निकाल लेंगे। तो देखा गंदम के आटे और आलू से कितना ज़बरदस्त dosa तैयार हो गया है। ना दालों को पीसने का झंझट है और फिर भी एकदम क्रिस्पी और करारे डोसे तैयार हैं। आप इसे ग्रीन चटनी या केचप के साथ सर्व करें। ये हेल्दी nashta है, इंजॉय करें। तो चलें फिर मिलूँगी नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।